Hello everyone, welcome to our YouTube channel Mission JKSSB में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके सामने जो है एक BIG UPDATE लेके आया हूँ। जितने भी JKSSB class IV के एस्पायरेंट्स हैं, जो भी फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में सिलेक्ट हुए थे, आज JKSSB द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें बताया गया है अब जो है उनकी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है स्टार्ट होने वाली है। इस वीडियो में सब कुछ जो आपके डाउट आपके माइंड में चल रहे हैं सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको जो है अपने वेरिफिकेशन में साथ लेके जाने हैं, किस किस चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, ठीक है। लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहे और अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, वीडियो को share करें और अगर चैनल पे नए विजिट कर रहे हो चैनल को ज़रूर subscribe करें ताकि आने वाले टाइम पे जितने भी JKSSB class IV की अपडेट हो आपको टाइम टू टाइम इस चैनल पे मिलते रहे और जितने भी job related update Jammu Kashmir से आए और आपको इस चैनल से, इस चैनल के माध्यम से आप तक पहले पहुंचाए। चलिए नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है JKSSB द्वारा, इसमें बताया गया है जितने भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपकी जो पोस्ट JKSSB class IV के लिए जो आपने अप्लाई किया था, यूटी लेवल पे किया था, डिवीजन लेवल पे किया था या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे किया था, अब उनकी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। अब बात करें कब से जो है आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट होने वाली है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो आपकी स्टार्ट होने वाली है पंद्रह, ठीक है, पंद्रह जुलाई से जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है क्लास फोर्थ की स्टार्ट होने वाली है। और ये स्टार्ट कहाँ होने वाली है, जम्मू वालों की जो स्टार्ट होने वाली है Jammu and Kashmir service selection, ठीक है, भवन पनामा चौक, पनामा चौक में जो है इनका ऑफिस है जे एंड के सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का, वहाँ जो है जम्मू वालों की जो है वेरिफिकेशन होने वाली है। और अगर हम कश्मीर वालों की बात करें, कश्मीर वालों की जो है ये स्टार्ट होने वाली है J and K service selection board centre office Zamzam building Rambagh Srinagar, इनका ऑफिस है। इनकी कश्मीर वालों की जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ होगी और जम्मू वालों की पनामा चौक, ठीक है, इनका ऑफिस है JKSSB का, वहाँ पर आपकी जो है वेरिफिकेशन होगी, ठीक है। अब आपने क्या क्या अपने साथ डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, ठीक है, ओरिजिनल, ठीक है, आपने अपने साथ रखनी है copy of online application form. जब आपने अपने एप्लीकेशन भरा था JKSSB class IV के लिए अप्लाई किया था, वो एप्लीकेशन फॉर्म अपने अपने साथ रखना है, ठीक है, ओरिजिनल, ठीक है, या आपने अपने और सेकंड फॉर्म अपने अपने साथ रखना है डीओबी, ठीक है, डीओबी अपने साथ रखना है आपने, या टेंथ का डिप्लोमा या मार्कशीट, ठीक है, टेंथ का डिप्लोमा भी चलेगा या मार्कशीट, आप, अगर आपकी उस पर डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है वो भी चलेगा अगर आपके पास डीओबी नहीं है, ठीक है। और थर्ड की बात करें हम, थर्ड आपका जो है रिजर्वेशन कैटेगरी, अगर आपने उस टाइम फॉर्म एप्लीकेबल में कोई कैटेगरी से बिलोंग किया या कैटेगरी से किसी से बिलोंग करते हैं और आपको अपने साथ वो सर्टिफिकेट जो है अपने साथ रखनी है, ठीक है। उसके बाद बात करें डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपने अपने साथ रखनी है, ठीक है। और फिफ्थ की बात करें बात टेन प्लस टू की मार्कशीट अपने टेंथ की भी रखनी है ओरिजिनल और ट्वेल्थ की भी मार्कशीट रखनी है और अपने टेंथ और ट्वेल्थ का डिप्लोमा भी अपने साथ रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करें other document as per the advertisement, जो भी जब ये एडवर्टाइजमेंट निकली थी JKSSB class IV की, जब उस टाइम जो बताया था आपने अपने साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट रखने हैं वो भी डॉक्यूमेंट अपने अपने साथ जो है ले जाने हैं, ठीक है। ये सब अपने साथ जो है ओरिजिनल रखने और आपने इसके साथ जो है फोटो कॉपीज़ भी अपने साथ रखनी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें इसमें बताया गया सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट और format prescribe by the central admission department in terms of notification number इतना, ठीक है। इसमें बताया गया आपको सर्टिफिकेट अपने हाथों से या रिटर्न कोई भी लिख के नहीं लेना है, जो आपको सर्टिफिकेट जनरल एडमिशन डिपार्टमेंट ने फॉर्मेट बताया है, आपके जो कंसर्न अथॉरिटी है आपकी वो वेरिफिकेशन करेंगे, या जो तहसीलदार होंगे या एसडीएम होंगे वो आपकी वेरिफिकेशन करेंगे, जो आपको वो सर्टिफिकेट इशू करेंगे वो अपने अपने साथ जो है ओरिजिनल साथ रखनी है और उसके फोटो कॉपी भी अपने साथ ले जानी है, ठीक है। और, और इसमें बताया गया है, ठीक है, in case of candidate claiming position of equivalent education qualification it shall be mandatory to produce relevant equivalent certificate from the concerned authorities at the time of document verification. जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, आपकी जो है जनरल एडमिशन डिपार्टमेंट की जो है आपने जो है सर्टिफिकेट साथ रखनी है, कोई भी अपने हाथों से या आपकी जो रिटर्न होगा आप खुद लिखेंगे वो आपकी सर्टिफिकेट नहीं मानी जाएगी। और आपकी जो क्वालिफिकेशन होगी टेंथ या ट्वेल्थ, ठीक है, मिनिमम टेंथ और मैक्सिमम ट्वेल्थ होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें बताया गया है, इसमें भी, और इसमें बताया if any stage selection at later on it has been found that she is possessing higher qualification that will be prescribed for the post his candidate should be cancelled. अगर आपकी जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ होनी चाहिए और मैक्सिमम क्वालिफिकेशन आपकी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन या कोई भी, कोई भी ग्रेजुएशन या उसके बाद भी आपने कोई क्वालिफिकेशन आपकी अगर आप पाए जाते हैं, आपने कोई कहीं से भी आपने जो है इलीगल जो है सर्टिफिकेट बनाई है, आप पे जो है JKSSB जो है आपका जो कैंडिडेट फॉर्म में जो है जो आपके जो कैंसिल कर दिया जाएगा और आप पे जो है लीगल एक्शन जो है लिया जाएगा JKSSB द्वारा। अब यहाँ से एक बात क्लियर होती है, जितने भी ग्रेजुएट है वो इस पोस्ट के एलिजिबल नहीं है। अगर वो अब खुद रिस्क उठाना चाहते हैं उठाए, ठीक है, मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि कोई भी जो है आपने कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिससे आपकी जो है कोई भी आप पे जो है JKSSB लीगल एक्शन ले और आने वाले टाइम पे आपके लिए जो है JKSSB अगर आप कोई भी JKSSB का फॉर्म भरे और आपके लिए वहां पर दिक्कत जो है खड़ी हो जाए, इसलिए आपने वैसे बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। अगर आप मिनिमम आपकी टेंथ है या मैक्सिमम आपकी ट्वेल्थ है तो ये आप इस पोस्ट JKSSB class fourth के लिए एलिजिबल है। यहाँ से मैंने आपको थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि ग्रेजुएशन इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। चलिए अब आगे चलते हैं। इसमें कहा गया है additional the candidates are required to proceed produce a self-attested photocopy of each document certificate online application form on the day of document verification before the document verification committee, ठीक है। आपने अपने साथ जो भी मैंने आपको डॉक्यूमेंट आपको बोले गए हैं जो अपने 15 जुलाई को अपने साथ लेने हैं, इसमें बताऊंगा 15 जुलाई को आपकी इसको इसकी आपकी जो इस जो आपकी जो है नोटिफिकेशन है इसकी पीडीएफ भी आपको मेरे Telegram Group में मिल जाएगी, ठीक है। वहाँ से आपको, ठीक है, अगर आपको उसकी फॉर्मेट आपको कौन सा चाहिए वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। आपने अपने साथ क्या करना है, जो भी आपको मैंने डॉक्यूमेंट लेने को कहा गया है आपको उसकी फोटोकॉपी अपने साथ रखनी है, ठीक है। चार चार कॉपी या पाँच पाँच कॉपी अपने साथ रखना और उसमें आपने क्या करना है, नीचे अपना सिग्नेचर करना है, सेल्फ अटेस्ट करना है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें Candidates are figuring reserve category purely on the basis of detail they have incorporated in their data online application form. Their respective claims on this account are further subject to production are valid reserve category certificate. इसमें बताया गया आपको अपने साथ जो है रिजर्व कैटेगरी जो है अपने फॉर्म अपने साथ जो है उसकी सर्टिफिकेट जो अपने साथ लेनी है, ओरिजिनल साथ लेनी है, ठीक है। उसके साथ अपने फोटो कॉपी भी साथ रखनी है, ठीक है। और उसके बाद इसमें JKSSB ने कहा गया है short listing and substitute selection shall be subject to outcome of any writ petition if any pending before the competent court of law, ठीक है। इसमें बताया गया इसके बाद जो आपकी जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उसके बाद आपकी एक शॉर्ट लिस्टिंग निकलेगी और लास्ट में जो आपकी फाइनल लिस्ट जो है JKSSB class IV की जो है JKSSB जो है आउट कर देगा, ठीक है। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, ठीक है। और आपने जो जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट कहा गया अपने साथ वो डॉक्यूमेंट लीजिए, ठीक है। और आपने क्या करना है, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को जो है शेयर करना है। ये जो है सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है आपको ये अपने साथ जो है ओरिजिनल साथ लेना है और आपको ये फिल कौन करके देगा, जो भी कंसर्न अथॉरिटी होगी। जैसे पहला जो फॉर्म है इधर मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था इस इसके सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग कि आपको जो है आपके मेंबर में अगर कोई भी फैमिली मेंबर में कोई भी ब्रदर या सिस्टर कोई भी जॉब नहीं करता है तब आप इस सर्टिफिकेट जो है एलिजिबल है और आप तब जो है क्लेम कर सकते हैं अपने फाइव मार्क्स, ठीक है। ये आपको जो सर्टिफिकेट इशू करेगा, ठीक है, कौन करेगा इशू, कंसर्न अथॉरिटी जो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट आपका एरिया को होगा वो आपकी वेरिफिकेशन करेगा, फिर आपको जो है आपको ये सर्टिफिकेट इशू करेगा और अपने डॉक्यूमेंट के साथ जो अपने ये सर्टिफिकेट जो है ले जाना है, ठीक है। और हर किसी जो है देख लीजिए या हर किसी जैसे सर्टिफिकेट फॉर विडोज, ठीक है, सर्टिफिकेट फॉर डाइवोर्स, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया, आपको आपको ये ओरिजिनल जो इसका फॉर्मेट निकालना है, ठीक है, साइबर कैफे जाके। और उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने जो है अपने कंसर्न अथॉरिटी जो है वहाँ पर ले जाना है, ठीक है। अगर आपका कोई भी अब डाउट रहता है वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में पूछिए। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी रहती है आप इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, हमारे वहाँ social media platform mission JKSSB के नाम से है। और अगर आप कोई भी जेके रिलेटेड अपडेट, JKSSB class IV के रिलेटेड अपडेट हो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। आपने क्या करना है, खाली चैनल को subscribe करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करना है। और अगर चैनल पे नए विजिट करो चैनल को ज़रूर subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।